Hello friends, this is Umesh और आज हम लोग इस वाली जो प्लेट है इसके लिए NX CAM के अंदर प्रोग्राम जनरेट करने वाले हैं। ये कैविटी प्लेट है और इसको आप अगर चाहें तो इसको आगे शिफ्ट कर सकते हैं। तो मैं इसे सीधा लेता हूँ और मिडिल पॉइंट कहीं यहाँ पे आ रहा है और इसको थोड़ा सा मैं मिडिल में लेके आता हूँ, राइट। तो ये अब मेरा मिडिल पे आ गया है और एग्जैक्टली चाहिए अगर आपको तो फिर आपको डायमेंशन चेक करनी पड़ेगी, then it will come on the proper place, right. अब तो सबसे पहला काम मेरा क्या है, आ, मैं एक बार ये देख लेता हूँ इसका साइज़ क्या है। तो यहाँ से यहाँ तक 38 के आसपास है, राइट, नो प्रॉब्लम। अब वापस यहाँ पे आ जाते हैं और यहाँ पे आके मेरा काम है पहला वर्क पीस डिफाइन करना। तो पार्ट हमारा ये हो गया, ओके। और ब्लैंक एक बाउंडिंग ब्लॉक ले लेते हैं अगर आप फिनिशिंग नहीं करना चाहते तो। चलिए, पर आज मैं फेसिंग भी करता हूँ। तो यहाँ से मैंने वन एम एम एक्स्ट्रा ले लिया, ओके और ओके, राइट। अब यहाँ से आ, मैं लेता हूँ टूल। सो पहला एक काम करते हैं, फेसिंग लेनी है तो एक यहाँ से टूल में जाते हैं और एक टूल मैं ले लेता हूँ एट का, एट का एनविल एट और एट के साथ मैं लेता हूँ फोर्टी की ये लेंथ और इधर से फिफ्टी फाइव कर देते हैं और ओके। अब इस वाले टूल को हम यूज़ करते हैं, यहाँ से प्लानर मिलिंग में गए और यहाँ पे है मेरे पास फेस मिलिंग विद बाउंड्री। तो फेस मिलिंग विद बाउंड्री को यूज़ करेंगे और टूल मेरा ये वाला है, वर्क पीस मैंने डिफाइन कर दिया, इसको फिनिश मारते हैं, ओके राइट, ओके। सो इसको हम कर देते हैं फेसिंग और फेसिंग हो जाएगा ये एट एंड मिल, ये फेसिंग का ऑपरेशन है। और क्लिक करते हैं यहाँ से सेलेक्ट बाउंड्री, बाउंड्री के लिए मैंने कर्व लिया और कर्व को यहाँ से स्टार्ट किया। सो, जो आउटर बाउंड्रीज हैं वो मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ यहाँ से, फिर इधर जूम कर लीजिए, ये जूम किया, राइट। तो ये क्लोज हो गया है और क्लिक और क्लिक, राइट। तो ये क्लोज हो चुका है हमारा और टूल मेरा इनसाइड रहेगा और ओके कर देते हैं, क्लिक, और यहाँ से जाते हैं और ये प्लेन आ रहा है ऑटोमेटिक, इसकी जगह मैं इसे कर देता हूँ प्लेन को इस फेस पे, राइट, ओके, क्योंकि ये प्रॉपरली आ नहीं रहा था। अब देखिए ये मेरी बाउंड्री हो गई है, लिमिट हो गई है जिसके अंदर मैं फेसिंग करना चाहता हूँ और इसको जिग या जिग जैग क्या यूज़ करना चाहते हैं। और यहाँ से इसको 60 मैंने ले लिया स्टेप ओवर और यहाँ पे डेप्थ ऑफ कट 0.5 की डेप्थ ऑफ कट ले लेते हैं और ब्लैंक की डिस्टेंस है 1, तो 1 एम एम का है ये और 0.5 0.5 करके हम इसे कट करना चाहते हैं। और यहाँ से टूल एक्सेस आपको चेंज करनी है और जेड कर लीजिए और प्रीव्यू इस तरीके से आ रहा है। तो जिग जैग में तो यहाँ से कटिंग पैरामीटर में जाएंगे और कटिंग पैरामीटर के अंदर यहाँ से आप इसको स्पेसिफाई कर सकते हैं या लॉन्गेस्ट एज ले लेते हैं, तो इस तरफ ये काम करना शुरू करेगा और वेरीफाई। चलिए एक बार मैं आपको इसका वेरिफिकेशन दिखा देता हूँ और प्ले, राइट। तो ये पहला ऑपरेशन है फेसिंग का, फेसिंग हो गया है, इसे कर देते हैं डन और ओके। नेक्स्ट अब मैं लेने वाला हूँ यहाँ से कैविटी मिल, ताकि रफिंग का जो काम है वो हो जाए। तो रफिंग के लिए टूल चाहिए मुझे, तो टूल एक मैं ले लेता हूँ यहाँ से और टूल 16 का एंड मिल ले लेते हैं, राइट, ओके। और 16 आप इसे कर दीजिए और lower radius bull nose radius लेते हैं और ठीक है, चलिए ये सब ठीक है, इसे नहीं चेंज कर रहे हैं, ओके। अब यहाँ से जाते हैं और हमने लिया कैविटी मिल, टूल चेंज कर लीजिए और ये लेते हैं रफ और इसको मैं कर देता हूँ 16 एंड मिल रफ ऑपरेशन। अब रफिंग के लिए आपको पता है आप सिलेक्शन करना चाहें अच्छी बात है, नहीं करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली पूरे को ले लेगा। अब यहाँ पे जो डेप्थ ऑफ कट है वो मुझे स्पेसिफाई करनी है, तो डेप्थ ऑफ कट हम ले लेते हैं यहाँ से 0.15 और आप यहाँ से आ जाइए, ये इसको मैं कांस्टेंट लेके मिलीमीटर में रख लेता हूँ। स्टेप ओवर, स्टेप ओवर 12 का कर दिया, 16 का मेरा डाया है। और कटिंग पैरामीटर में जाते हैं और डेप्थ फर्स्ट कर देते हैं और स्टॉक, स्टॉक के अंदर मैं स्टॉक ले लेता हूँ। ये साइड के लिए, साइड के लिए आप ले लीजिए 0.6 और फ्लोर के लिए 0.1, ओके। और एक बार जनरेट करते हैं और देखते हैं रिजल्ट।
स्मॉलर एरिया में टूल जा नहीं पाया है। और जो नॉन कटिंग मूव्स हैं अगर आप उन्हें हाइड करना चाहते हैं तो आप नॉन कटिंग मूव्स को ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हैं। ये ऑप्शन दिया हुआ है, ये शो कटिंग मूव्स और ये non cutting moves, right. Click करते हैं और अब वेरीफाई। तो ये रफिंग का operation, okay, and click here. So ये रफिंग का ऑपरेशन भी मेरा हो गया है। अब हम क्या करते हैं, अब मैं लेता हूँ नेक्स्ट ऑपरेशन जो कि मेरा होगा रेस्ट मिलिंग का, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग एक टूल यूज़ करते हैं और टूल मैं 8 का जो एंड मिल था उसी से ही यूज़ कर लूँगा। और इस बार मैं लेने वाला हूँ ये वाला Z level profile, Z level profiling, और टूल मेरा 8 का हो जाएगा। और वर्क पीस रफिंग आप इसको लिख लीजिए at end mill rest, okay. अब यहाँ से जाकर सिलेक्शन करना पड़ेगा, अगर सिलेक्ट नहीं करेंगे ना तो ये सबको ले लेगा, सबके लिए प्रोग्राम बनाने की कोशिश करेगा, मतलब साइड की वॉल के लिए भी जो वर्टिकल वॉल्स हैं। तो इन सबको सिलेक्ट किया मैंने, वर्टिकल वॉल को और बॉटम को छोड़ के इसको रखा 1। अब यहाँ पे जो डेप्थ ऑफ कट है उसके लिए, जो डेप्थ ऑफ कट है उसके लिए मैं 0.1 डेप्थ ऑफ कट ले लेता हूँ। और इसके बाद कटिंग पैरामीटर में स्टॉक में जाते हैं और स्टॉक को कर देते हैं कम, तो 0.1 इधर कर दिया और फ्लोर पे कर दिया 0.07 और ओके। टॉलरेंस 0.01 कर देता हूँ मैं और टॉलरेंस 0.01, ओके ठीक। और अब एक बार जनरेट करके देखते हैं, फिर लगेगा तो हम चेंज कर लेंगे जो भी रिक्वायरमेंट पड़ती है। तो कैलकुलेट करते हैं इसे, थोड़ा सा टाइम तो बेसिकली लगेगा ही ये। और अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ये देखिए यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे भी आ रहा है और यहाँ पे भी आ रहा है, तो ये चीज़ मुझे नहीं चाहिए। तो क्या करेंगे, यहाँ से जाइए और ध्यान से देखिए सिलेक्शन हो गया ये। इसको मैं डीसेलेक्ट कर देता हूँ ताकि ये इस होल में ना जाए, राइट। तो ये मेरा अब ठीक है और इसको कर देते हैं ओके। अब एक बार और कैलकुलेट करिए।
हम्म, अभी ठीक लग रहा है। और इसके अंदर फीड और स्पीड भी रह गई है, तो फीड और स्पीड मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। इसके लिए बत्तीस सौ की फीड हमने ले ली और स्पीड ले ली और पंद्रह सौ का कटिंग फीड, ओके, और जनरेट। और एक बार आपको इसका वेरिफिकेशन भी दिखाया जाए। क्लिक करते हैं और इसको थोड़ा सा और साइड करता हूँ मैं, और ये पूरा आ गया। थोड़ा ऑब्जेक्ट जो है हमारा है ही इस तरीके का। अब ये देखिए, तो ये छोटा वाला टूल है और ये यहाँ पे कटिंग करने की कोशिश कर रहा है। ये ये जो आपको दिखाई दे रहा है एग्जैक्टली ऐसा है नहीं, ये ये सिर्फ ग्राफिक की वजह से ऐसा दिखाई दे रहा है और ये धीरे धीरे क्लियर हो जाएगा। और ओके, और अगर इसको और बेटर देखना चाहते हैं तो मेरे पास एक और तरीका है। आप टू डी डायनेमिक में जाइए और यहाँ से जनरेट करके देखते हैं। अब आप देखेंगे तो आपको ये प्रॉपरली दिखाई दे रहा होगा, राइट। वहाँ पे इतना अच्छा क्लियर नहीं दिखाई दे पाता है, यहाँ से आप देखेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा दिखाई देगा रिजल्ट एक्चुअल में आ क्या रहा है। तो टूल जहाँ तक भी जा पाया है इसने वहाँ तक जाके कटिंग कर दी है। तो ये वाला हमारा आ गया, इसे कर देते हैं ओके और ओके। तो ये रेस्ट मिलिंग हो गया है। अभी भी मेरे पास कुछ मटेरियल बच गया है, तो एक काम और कर सकता हूँ मैं, मैं यहाँ से जाता हूँ और ये जो फ्लैट एरिया है इन फ्लैट को फिनिश करने के लिए प्लानर मिलिंग ले लेते हैं और फ्लोर एंड वॉल में गए और इसको अब फिनिश डाल देते हैं। एट का ही टूल यूज़ करेंगे, ओके। तो ये आप फ्लैट रख लीजिए इसका नाम, या चलिए अभी मैं नहीं चेंज कर रहा हूँ, एक बार मैं आपको करके दिखा देता हूँ। एक फेस ये है ऐड, एक फेस ये वाला है ऐड, एक फेस ये है ऐड और एक फेस ये है, ओके। तो फोर फेसेस हो गए। इसको मैं फॉलो पार्ट कर देता हूँ और डेप्थ ऑफ कट फ्लोर इसकी ज़रूरत नहीं है, सीधा पूरा क्लीन ही करता हुआ जाएगा, ऑटोमेटिक वॉल करके कैलकुलेट, ठीक है। और देखें एक बार इसको टू डी डायनेमिक के अंदर ही स्पीड थोड़ी स्लो करा, ओके। देखिए तो ये इसने फिनिश कर दिया है, ओके। अब बाकी जब पोर्शन ये बचा है इसके लिए हम फिनिश का ऑपरेशन लगाते हैं, इसे ओके कर देते हैं। अब टूल चाहिए मुझे एक, आपकी बार मैं बॉल मिल ले लेता हूँ, बॉल मिल फिनिशिंग के लिए, और बॉल मिल लिया मैंने एट का, एट का बॉल मिल।
एट, फोर्टी, फोर्टी फाइव और ओके। चलिए अब लेते हैं। अब फिनिशिंग के लिए मेरे पास और भी ऑप्शन है, आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये फिनिशिंग और सेमी फिनिश दोनों के लिए यूज़ होता है। मोस्टली यूज़ यही करते हैं, ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। इसका दो बेनिफिट मुझे लगते हैं, मैं बताता हूँ आपको। फिनिश इसको रखा, ओके कर देते हैं। और एरिया, एरिया कौन सा कट करना है, फिर से वही मैंने सब सेलेक्ट किया और यहाँ से ये हटा देते हैं, ओके, और ओके कर देते हैं। अब यहाँ पे जो डेप्थ ऑफ कट है इसके लिए मैं काफ़ी कम ले लेता हूँ, ज़ीरो पॉइंट वन फोर, बहुत कम हो जाएगा ये। और कटिंग में जाके आ, अगर आप हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल सब ले रहे हैं, ठीक है, ये फेस ऑलरेडी मेरे क्लीन हो चुके हैं, तो चलिए अभी इतना ही करके देखते हैं। मैं उसको अभी आगे बताता हूँ कि अगर हॉरिजॉन्टल फेस को लेते हैं तो कैसे करना है। तो फिलहाल में मैंने कोई चेंज नहीं किया है। और यहाँ से स्पीड और फीड कैलकुलेट, ओके, और ये फिनिशिंग का ऑपरेशन है तो ऑब्वियसली स्टॉक जीरो हो जाएगा। जनरेट करके देखिए, ये वाला एरिया ऑलरेडी फिनिश है तो यहाँ पे हमें सिलेक्शन नहीं करना था, कोई बात नहीं, एक बार देखते हैं फिर हम इसको चेंज कर लेंगे। देखिए यहाँ पे इसने कटिंग करा ही नहीं है क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी फिनिश हो चुका है, जबकि हमने सिलेक्शन में सिलेक्ट किया था ये सब। ऊपर मटेरियल नहीं है तो उसे छोड़ दिया, इधर का कटिंग करा है, इधर का कटिंग करा है। और एक बार इसका भी मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ। क्लिक, पहले इसमें देखिए कटिंग कर रहा है, लेकिन यहाँ पे एग्जैक्टली इतना ज़्यादा अच्छा क्लियर हो नहीं पाता क्योंकि ये ग्राफिक धीरे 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 ठीक हो पाते हैं, तो इस वजह से देखिए है ना इसकी क्लियरिटी। और इस वाले को मैंने अब ऐसे रख लिया और थोड़ा जूम भी कर लेते हैं ताकि मुझे एग्जैक्टली पता चले क्या हो रहा है। ओके, ये आ गया है। और एक ये एरिया मुझे अभी स्किप करना चाहिए था क्योंकि इसके लिए मुझे छोटा टूल चाहिए होगा, तो देखते हैं ये इसके अंदर जाके कितना काम करता है। ये गया, इसने रफिंग सा तो कर दिया, अभी नीचे कुछ मटेरियल रह गया है, तो ये रिजल्ट आया है। एक बार ओके करते हैं और टूल में जाके ये एंड मिल है, इसको मैं बॉल मिल करता हूँ, राइट। तो थोड़ा सा मेरे पास क्लैरिटी हो रही है। और नीचे का जो फेस था वो नहीं आ रहा था, तो आपको कटिंग पैरामीटर में जाना है और यहाँ से कनेक्शंस के अंदर कटिंग बिटवीन लेवल भी आप ले लीजिए, तो बिटवीन लेवल भी कटिंग होना चाहिए। और ये डिस्टेंस मेरी ठीक है बिल्कुल। और एक बार फिर से मैं जनरेट करता हूँ और मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ क्या आ रहा है। अब ये देखिए यहाँ पे अब अभी ये इसको ले लिया क्योंकि मैंने फेस ये सिलेक्ट करके थे और कट बिटवीन लेबल भी कर दिया है, तो ये इधर भी आ गया है। तो ये एरिया जो फ्लैट है, जो ऑलरेडी मशीन हो चुका है, उसको हम स्किप कर देते हैं। अब ठीक है, और ये एरिया भी मैं बाद में ले लूँगा। इसके लिए मैं सेपरेट ऑपरेशन अभी इसके बाद लगाता हूँ क्योंकि यहाँ पे मुझे छोटा टूल चाहिए होगा। ये आ गया है। अब इसे हम वेरीफाई करके देखें और टू डी के अंदर प्ले करिए। ओके, अब ये फिनिशिंग ऑपरेशन है। अब मेरे पास बचेगा सिर्फ ये वाली पॉकेट, तो इसके लिए मैं अभी ऑपरेशन लगाने वाला हूँ। एक बार सेमी फिनिश लगा देंगे, एक बार फिनिश लगा देंगे, दो ऑपरेशन में हो जाएगा। और यहाँ पे हल्का सा मटेरियल बचा हुआ है, अगर आप इसको भी रिमूव करना चाहते हैं तो हम reference flow cut reference tool लगा के यहाँ से छोटे टूल से इसे फिनिश कर सकते हैं, राइट। पर अभी मैं नहीं ले रहा हूँ, अभी ये ठीक है। ओके और ओके। अब इसके लिए ये फिनिश था तो उसका नाम डाल देते हैं हम एट बॉल मिल फिनिश। अब एक टूल जो और चाहिए वो छोटा वाला टूल मुझे चाहिए होगा जो कि इसके अंदर चला जाए और कटिंग कर दे। तो यहाँ से लेते हैं एक छोटा टूल, और छोटा टूल है फोर का एंड मिल फोर, और इधर से इसे हम छोटा टूल बना देते हैं एक। ओके, तो ये एंड मिल हो गया। इससे हम एक सेमी फिनिश कर लेंगे और फिर एक और टूल ले लेते हैं फोर का बॉल मिल, फोर का बॉल मिल। ओके, अब यहाँ से जाते हैं, यही ऑपरेशन मैं यूज़ कर रहा हूँ फिर से, और एंड मिल को पहले लेंगे और यहाँ से हमने इसको चलिए रफ रख लेता हूँ, और ये है फोर एंड मिल रेस्ट, और सेलेक्ट करते हैं एरिया। ओके, और इसके लिए जो स्टेप डेप्थ ऑफ कट है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव, और यहाँ से फोर थाउज़ेंड और एट हंड्रेड, ओके। और यहाँ से कटिंग पैरामीटर में स्टॉक में जाके स्टॉक भी मैं बहुत कम कर देता हूँ, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट दोनों के लिए हो गया। टॉलरेंस को भी कम कर देते हैं, ओके। और अब कैलकुलेट करिए, तो मैं आपको दोनों का एक साथ रिजल्ट दिखाता हूँ। पहला वाला ये हो गया जो कि ठीक है। फिर हम क्या करते हैं, नेक्स्ट ऑपरेशन इसी को ही कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि सेम यही रहेगा, और इसे करते हैं पेस्ट इनसाइड। इसका नाम मैं चेंज कर दूंगा, पहले एडिट कर देते हैं, सॉरी, हम्म, ये सिलेक्शन ठीक है। और टूल जो है अब की बार फोर का बॉल मिल यूज़ करेंगे, और डेप्थ ऑफ कट ये यही रख लेता हूँ मैं, और यहाँ से इसे आप जीरो कर दीजिए या फिनिश ले लीजिए, राइट। तो जहाँ से भी आपको ठीक लगता है। बाकी ये हमारा ठीक हो गया है, इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जनरेट और ओके, एक बार देख लेते हैं दोनों को। ये रेस्ट मिलिंग एट एंड मिल से, ये बॉल मिल से, बॉल मिल से जब हमने लिया है तो एक चीज़ और लगी, बीच में कनेक्शन और लेना था ताकि नीचे वाला जो पोर्शन है ये हॉरिजॉन्टल वाला यहाँ तक टूल जाए, ये अभी जा नहीं रहा है, देखते हैं। ओके, ये रह गया ना, तो इसके लिए ये जो था इस वाले को लेते हैं और ये बॉल मिल टूल और कटिंग में कनेक्शन में जाके इसे ऑन कर दीजिएगा, बस इतना ही आपको करना है, बाकी सब हमारा ठीक है। एक बार कैलकुलेट कर दीजिए और ओके। तो होप आपको ये समझ में आ गया होगा किस तरीके से इनको यूज़ करना है। इसका नाम भी मैं कर देता हूँ four ball mill finish, right. तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.